कुछी दिन पहले इंडिया में पहली बार एक ट्रांसजेंडर कपल ने एक बच्चे को जनम दिया समय के साथ मेडिकल साइंस ने भी काफी तरक्की कर ली है अब सिव महिलाएं ही नहीं ट्रांसजेंडर भी बच्चे को जनम देने का सुख प्राप्त कर पा रहे हैं लिकिन आपके मन में भी ये सवाल होगा कि आखिर ट्रांसजेंडर किस तरीके से बच्चे को कंसीव कर पाते हैं और डेलिवरी किस तरीके से होती है तो चली आपको बताते हैं ट्रांसजेंडर कैसे बन सकते हैं माता पिता ट्रांसजेंडर कई तरीके के होते हैं ऐसे में डॉक्टर द्वारा कुछ जरूरी टेस्ट के बाद पता चल सकता है कि ट्रांसजेंडर बेबी को कंसीव कर सकते हैं या नहीं एक्सपोर्ट के नुसार आईवीफ के जरीए भी बच्चे को कंसीव किया जा सकता है ओवरी ट्रांसप्लांट के द्वारा भी ट्रांसजेंडर प्रेगनेंट हो सकते हैं ओवरी ट्रांसप्लांट में मेडिकल प्रक्रिया के दोरान ओवरी लगाई जाती है ये प्रक्रिया बेहत खतरनाक होती है ट्रांसजेंडर की डेलिवरी बेबी कंसीव करने के बार डेलिवरी का समय ट्रांसजेंडर के लिए बहुत नाजुक होता है अधिकतर केस में ट्रांसजेंडर IVF के द्वारा प्रेगनेंट होते हैं ऐसे में उनकी नॉर्मल डेलिवरी आसान नहीं होती डॉक्टर सी सेक्शन के द्वारा टेलिवरी करते हैं प्रेस्ट फीडिंग ये एक बड़ा सवाल है ट्रांसजेंडर बच्चे को प्रेस्ट फीड कैसे करें ये भी काफी बड़ा सवाल है एक्सपर्ट्स के अनुसार फेमिनिजम हॉर्मोन थेरिपी के जरिये ब्रेस्ट फीड करा जा सकता है फेमिनिजम हॉर्मोन थेरिपी में ब्रेस्ट का विकास होता है छे महीने बाद ट्रांस महेला अपने बच्चे को दूद पिला सकती है